घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे खराब डाइजेशन को सुधारने के लिए कुछ आयुर्वेदिक नुस्खों के बारे में। दोस्तों, डाइजेशन खराब होने का पता तब चलता है जब हमें अपच, खट्टी डकार और बदहजमी की शिकायत हो जाती है। इस अवस्था को अंग्रेजी में इनडाइजेशन भी कहते हैं। इस दौरान आपको पेट दर्द, गैस, एसिडिटी, पेट फूलना, आपके मुंह में एसिड जैसा स्वाद आना और आपके पेट के ऊपरी हिस्से में जलन होना, मतली और उल्टी जैसे लक्षण दिखाई देने लगना। दोस्तों, इस प्रकार की समस्याएं ज्यादातर गर्मियों के दिनों में होती हैं। खराब डाइजेशन के कई कारण हो सकते हैं, जैसे फास्ट फूड का ज्यादा सेवन करना, कोल्ड ड्रिंक्स, अल्कोहल, स्मोकिंग और तेल घी वाले भोजन। हालांकि इनडाइजेशन का कारण अल्सर जैसी कई गंभीर बीमारियां भी हो सकती हैं। दोस्तों, अगर आपका डाइजेशन खराब होने की वजह आपका खान-पान है तो आज के इस वीडियो में जो नुस्खे हम आपको बता रहे हैं वो बहुत ही कारगर हैं और बहुत ही शानदार नुस्खे हैं। इन्हें आप आजमा कर आप इस समस्या से बाहर निकल सकते हैं, इसको दूर कर सकते हैं। और ये नुस्खे कहीं और नहीं हैं दोस्तों, आपके किचन में ही मौजूद हैं। आज जो नुस्खे हम आपको बताएंगे ये बहुत ही कारगर हैं और इनका साइड इफेक्ट भी नहीं है। पहला नुस्खा है धनिया पाउडर और सौंठ। ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है धनिया पाउडर, ये भी आपके किचन में है। और ये है सौंठ का पाउडर, यानी सूखी हुई अदरक का पाउडर, ये भी आपके किचन में हंड्रेड परसेंट होगा। दोस्तों, इनका हर रोज किचन में कई तरह के व्यंजन बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। आपको करना यह है कि दो चम्मच आप धनिया पाउडर ले लीजिए, ये चम्मच आपके घर में होगी। आप इस तरह से दो चम्मच धनिया पाउडर ले लीजिए और इसमें आधा चम्मच आप सौंठ ले लीजिए, इतनी आप सौंठ ले लीजिए। और इन दोनों को आप दो गिलास पानी में डालकर अच्छे से उबालें। जब ये पूरी तरह से उबल जाए तो ये काढ़े का रूप धारण कर लेगा, काढ़े जैसा बन जाएगा। ये हमने बनाकर भी रखा है, आप आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, ये हमने दोनों चीजों को उबालकर और इसका काढ़ा बनाकर रखा है। इस तरह का ये काढ़ा बन जाएगा और ये बहुत ही शानदार काढ़ा बन चुका है। दोस्तों, आप इसे ठंडा कर लीजिए और ठंडा होने के बाद आप इसको एक कांच की बोतल में भरकर आप फ्रिज में रख लीजिए और इस काढ़े में से आप चार चार चम्मच तीन टाइम लेना है। चार चम्मच सुबह, चार चम्मच दोपहर को खाना खाने के बाद और चार चम्मच रात को डिनर करने के बाद। इस तरह से आपको लेना है। दोस्तों, पहले ही दिन में आपको काफ़ी फ़र्क लगेगा और यदि पहले दिन में फ़र्क ना लगे तो आप दो से तीन दिन तक भी इसको ले सकते हैं, चार दिन भी ले सकते हैं। इससे आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है। दोस्तों, ये दो गिलास हमने इसमें पानी डाला है जिसमें आपने इन दोनों चीज़ों को मिलाकर इसका नुस्खा बनाया है, काढ़ा बनाया है। ये आपको ख़त्म कर लेना है धीरे धीरे करके, दिन में तीन तीन बार इसको लेकर। और दोस्तों, इसके बाद आपका डाइजेशन पूरी तरह से सुधर जाएगा और फिर डाइजेशन आपका खराब नहीं होगा। दोस्तों, एक तो ये नुस्खा है और दूसरा नुस्खा सौंठ और सौंफ, इन दोनों को मिलाकर बनेगा। ये है सौंफ, ये आपके किचन में हंड्रेड परसेंट होगी, इसके बिना भी बहुत सारे व्यंजन अधूरे हैं। और सौंठ ये तो हम आपको पहले दिखाई चुके हैं। इसका नुस्खा कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है वो ध्यान से आप सुन लीजिए। जब भी आपका डाइजेशन खराब हो, यानी आपका पेट खराब हो, तो आप एक चौथाई चम्मच आप सौंठ ले लीजिए। इस बार आपको थोड़ी सी सौंठ लेनी है, एक चौथाई चम्मच, ठीक है। और एक चम्मच आपको लेनी है सौंफ। इस तरह से एक चम्मच आपको लेनी है सौंफ। और इसके साथ आपको चाहिए दोस्तों एक चम्मच मिश्री के दाने। इन तीनों को आप अच्छे से चबा चबा कर खाएँ दिन में तीन बार। एक बार आप सुबह खा लें और एक बार आप दोपहर को खाना खाने के बाद खा लें और एक बार रात को खाना खाने के बाद इस तरह से खा लें। आप देखेंगे पहले ही दिन में आपको फ़र्क लगेगा और यदि पहले दिन में फ़र्क ना लगे तो आप दो से तीन दिन तक इसको ले सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप कई दिनों तक, हफ्ते भर तक भी ले सकते हैं और इसको कंटिन्यू आप कर सकते हैं, इससे कोई आपको साइड इफेक्ट नहीं होगा। यदि आप इन दोनों नुस्खों में से कोई सा भी नुस्खा इस्तेमाल करते हैं तो आपकी डाइजेशन पूरी तरह से ठीक होगी। जो आपने खाना खाया है वो आपके शरीर को लगेगा और उससे पूरी ताकत आपको मिलेगी। दोस्तों, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ये हम आपको बार-बार इसलिए बता रहे हैं कि बहुत लोग सोचते हैं कि शायद इससे कहीं नुकसान तो नहीं हो जाएगा और इसी डर की वजह से किसी भी नुस्खे को इस्तेमाल नहीं करते हैं। इसलिए ये बिल्कुल सेफ नुस्खे हैं और इसको आप आराम से बिना किसी डर के ले सकते हैं। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताए गए नुस्खे आपको अच्छे लगे हों तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।